Hello friends, Bitiya Cooking में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम आपको मेथी के पराठे बनाना बताएंगे। तो देखिए, उसके लिए हमने ये दो कटोरी आटा ले लिया है और उसमें एक लंबी लंबी कटी हुई प्याज ऐड कर देते हैं और पाँच से छः हरी मिर्ची। हरी मिर्ची का टेस्ट आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं, आप जितना तीखा खाना पसंद करते हैं। और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करना है। और ये हमने भाजी ली है पाव भर भाजी दो कटोरी आटे में परफेक्ट होती है। तो इसको हमने अच्छे से बारीक बारीक इसके पत्ते तोड़ लिए हैं पत्तों को, और अच्छे से दो से तीन पानी से धो लिए और उसके बाद हम इसको ऐसे ही आटे में मिक्स कर लेते हैं। आप चाहे तो काट कर भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन ऐसे ऐड करने से क्या है ना, भाजी बहुत ही अच्छी लगती है जब हम पराठे खाते हैं। तो देखिए, इसमें लगभग हम एक चम्मच के करीब हम चिली फ्लेक्स डाल रहे हैं। आप चाहे तो लाल मिर्च पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। तो इस तरीके से हम इसमें डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर हमें पानी की ज़रूरत होगी तो हम इसमें पानी ऐड कर लेंगे। तो देखिए, अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी कर कर इसका अच्छे से एक डो बनाकर रेडी कर लेते हैं। तो देखिए, हमें ना ज़्यादा हार्ड बनाना है ना ज़्यादा सॉफ्ट, मीडियम का ही, जितने जैसे आटे की हम रोटियां बनाते हैं उसी तरीके से हमें इस आटे को अच्छे से भिगा लेना है। तो फ्रेंड्स, इसके पराठे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। मेथी के पराठे, आपने आलू के पराठे खाए होंगे, सब पराठे खाए होंगे, लेकिन इस तरीके से आप मेथी के पराठे पहली बार खाएंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, इस तरीके से हमने ये आटे को अच्छे से डो बना लिया है और इसको हम अच्छे से इस तरीके से करके वन साइड में रख देते हैं। इसको हम लगभग पाँच मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देते हैं। तो उसी तरीके से हम रहने देंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, हम आपको दिखाते हैं पाँच मिनट बाद हमारा आटा बहुत ही अच्छे से हो चुका है। तो चलिए अब हम बनाना start करते हैं। तो हथेलियों पर इस तरीके से हमें ऑयल लगा लेना है और थोड़ा सा आटा लेकर उसकी अच्छे से एक पेड़ा साइज में लोई बना लेनी है। तो देखिए, आप देख सकते हैं इस तरीके से, और इस तरीके से हम इसको रख लेंगे और बेलन में भी हम ऑयल लगा लेते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, और इस तरीके से हमें ऑयल लगा ऑयल लगाकर ही इसको अच्छे से बेल लेना है। तो फ्रेंड्स देखिए, इस तरीके से हमने इसको अच्छे से बेल लिया है। तो देखिए, ये हमारा अच्छे से बेल चुका है। दूसरी तरफ हमारा तवा अच्छे से गर्म हो चुका है, तो हम इसको तवे पर डाल देते हैं। तो देखिए, इस तरीके से हमें इसको तवे पर डाल देना है और इसको हमें मीडियम फ्लेम पर ही सेकना है। तो चलिए इसी तरीके से हम दूसरे की भी प्रोसेस करते हैं, उसको भी हम बेल कर रेडी कर लेते हैं।
तो देखिए मैं इसी तरीके से हमें सारे पराठे बना लेना है। जब तक हम ये बेलेंगे, जब तक हमारा ऊपर वाला पराठा अच्छे से वन साइड से अच्छे से सिक जाएगा। तो फ्रेंड्स, अब देखते हैं हमारा वो पराठा अच्छे से हो गया होगा। तो हम इसमें चारों तरफ़ से ऑयल डाल देते हैं, क्योंकि हमने पहला पराठा डाला है तो वो उठेगा नहीं सही से, इसलिए हमने पहले इसमें ऑयल डाला है। फिर इसके बाद हमने पलट देंगे इसको। तो आप देख सकते हैं वन साइड से बहुत ही अच्छे से सिक्का रेडी हो चुका है। तो इसी तरीके से हमने इसको दूसरी साइड से भी सेक लिया है और हम इसी तरीके से इसको मीडियम फ्लेम पर ही एक सौ दो बार पलट कर इसी तरीके से सेक लेते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा अच्छे से सिक कर रेडी हो चुका है। तो देखिए हम इसको उठा लेते हैं। तो इस तरीके से हमें अच्छे से सेक लेना है। बहुत ही टेस्टी एंड अमेजिंग लगते हैं ये पराठे, क्योंकि जब मेथी बार बार मुँह में आती है तो बहुत ही टेस्ट अच्छा आता है और बहुत ही अमेजिंग लगती है। तो फ्रेंड्स देखिए इसी तरीके से हम दूसरे पराठे को भी वही प्रोसेस कर कर सेक लेते हैं। इसी तरीके से हम इसको पहले पलट देंगे, उसके बाद तेल डालेंगे। इस बात का ध्यान रखें, उसमें हमने पहले तेल डाला था और इसमें अब हमें बाद में डालना है, क्योंकि हमारे ने पराठे में तेल उठ, पराठा उठता नहीं, इसलिए हमने उसमें पहले लगाया था और इसमें तवी पर तेल लग चुका था, इसलिए हमने इसमें बाद में डाला है। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से हम इसको फ्राई कर लेते हैं। तो देखिए ये हमारा अच्छे से सिक्का, ये भी हमारा अच्छे से सिक्का रेडी हो गया है। तो फ्रेंड्स आप चाहें तो इन पराठों को सुबह के नाश्ते में या दोपहर के खाने में आप खा सकते हैं। आप चाहे तो हरी चटनी के साथ, आम के अचार के साथ इसको खा सकते हैं या बिना अचार के भी आप खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी एंड अमेजिंग लगता है। तो फ्रेंड्स आप बनाएँ और हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएँ कि आपके पराठे कैसे लगे। So thank you friends.